Hello friends, welcome to our mass spoken English class. Friends, हम आज आप सभी के लिए लेकर के आए हैं स्पोकन इंग्लिश का एक ऐसा कोर्स जिस कोर्स में आप पाएंगे एकदम basic से, एकदम ज़ीरो से इंग्लिश सीखने का मौका। काफ़ी फ्रेंड्स हमारे कॉल कर रहे थे, काफ़ी फ्रेंड्स ने मैसेज किया, कमेंट्स में काफ़ी फ्रेंड्स ने लिखा था कि सर हमारे लिए कोई स्पोकन इंग्लिश का ऐसा कोर्स लेकर के आइए जहां पर हम एकदम basic से इंग्लिश को सीख पाए। तो फ्रेंड्स, काफ़ी दिनों के स्ट्रगल के बाद ये कोर्स आप सभी के लिए डिज़ाइन किया गया है और इस कोर्स की सबसे खासियत यह है, सबसे अच्छी खासियत यह है कि यह कोर्स एकदम basic से डिज़ाइन किया गया है। It means अगर कोई प्राइमरी क्लास का स्टूडेंट भी इसको अगर करता है तो वह भी इजीली अंडरस्टैंड कर सकता है, वह भी इजीली समझ सकता है और इस लेवल को स्टेप बाय स्टेप, इसके इसके लेवल को स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ाने की कोशिश की है। तो फ्रेंड्स, यह कोर्स आप सभी के लिए लर्निंग लैंग्वेज की जो आपका वे है, लर्निंग लैंग्वेज की जो आपकी यात्रा है, उसमें ये मील का पत्थर साबित होगा और बहुत ही काफ़ी यहाँ से आपको मार्गदर्शन चीज़ें मिलेगी। तो फ्रेंड्स, आज हम आप सभी के लिए लेकर के आए हैं स्पोकन इंग्लिश का आज लेसन फर्स्ट, पहला चैप्टर आज फ्रेंड्स हम डिस्कशन करने वाले हैं। ये फ्रेंड्स का यह जो चैप्टर है काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा और एकदम basic से ये पूरा कोर्स डिज़ाइन किया गया है। इस कोर्स को दूसरे शब्दों में अगर हम कहना चाहें तो कह सकते हैं कि यह कोर्स बचपन से पचपन के लिए डिज़ाइन किया गया है। बचपन से पचपन के लिए डिज़ाइन किया गया है। It means एकदम basic से इसको डिज़ाइन किया गया है और इसमें हर एक लेवल को टच करने की कोशिश की गई है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग जर्नी होने वाली है फ्रेंड्स। हाँ, अगर अभी तक हमने आपने हमारे चैनल को लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया है और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यह जो थर्टी डेज़ की क्लास आपकी होने वाली है, थर्टी डेज़, मात्र थर्टी डेज़ में जो है आप स्पोकन इंग्लिश का कंप्लीट सिलेबस जो है कवर अप कर पाएंगे। और उसके बाद आप देखेंगे कि कोई सी भी अगर स्पोकन इंग्लिश की बुक पढ़ रहे हैं, कोई सी भी क्लास अगर आप अटेंड कर रहे हैं, तो सारी चीज़ें आपको आसानी से समझ में आने लग जाएगी। तो चलिए हम आपके समय की कद्र करते हैं, वैल्यू करते हैं और स्टार्ट करते हैं हमारे आज का पहला लेसन। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें स्पोकन इंग्लिश के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो स्पोकन इंग्लिश जो है आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। चाहे आप स्टूडेंट हैं, चाहे आप कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करते हैं, चाहे आप किसी भी फील्ड में हैं, और अगर आप कुछ भी नहीं काम करते हैं, इवन आप घर पर इंजॉय करना चाहते हैं, तो आपके लिए इंग्लिश बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। क्योंकि हमने देखा है कोई सी भी मूवीज़ देखते हैं, कोई सी भी वेब सीरीज़ देखते हैं, या कुछ भी अगर हम जनरली देख रहे हैं, तो मोस्ट ऑफ द वर्ड्स आजकल इंग्लिश में ही यूज़ किए जा रहे हैं। आजकल बच्चा बच्चा इंग्लिश जानता है, अगर हमें इंग्लिश नहीं आ रही है तो डेफिनेटली हम प्रॉब्लम फेस करते हैं। तो आपकी इस समस्या का कंप्लीट सॉल्यूशन हम लेकर के आए हैं फ्रेंड्स। अगर आपने लाइक नहीं किया है चैनल को तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। दूसरा, आज हम बात करते हैं एकदम basic कॉन्सेप्ट, एक ऐसा कॉन्सेप्ट हम पढ़ने जा रहे हैं जो कि छोटा सा बच्चा भी है उसको सीख पाएगा। चलिए बात करते हैं हम H A V E have की।
हेव के बारे में वैसे तो आप सभी जानते होंगे कि हेव के बारे में आपने बचपन से पढ़ा होगा कि I have मेरे पास कोई चीज़ है। आज हम हेव का मतलब मेरे पास नहीं है, क्योंकि वहाँ पर भी वो जो है कॉन्सेप्ट जो है थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो सकता था, क्योंकि वहाँ पर आई वी यू दे काफ़ी कन्फ्यूज़न होता है। तो उस समस्या के समाधान के लिए आज हम हेव का एक ऐसा यूज़ लेकर के आए हैं जहाँ पर कोई सब्जेक्ट नहीं है, कोई आई वी यू दे नहीं है, कोई वर्ब नहीं है। बड़ा ही आसान सा कॉन्सेप्ट है। ये कॉन्सेप्ट आपके लिए मतलब एक बार मैं यहाँ पर बताऊँगा और आप आसानी से इसको सीख जाएंगे। और फ्रेंड्स यह जो स्ट्रक्चर है वो इतना इंपॉर्टेंट है कि आप डे टू डे लाइफ में उसका दिन भर यूज़ करते हैं। तो आज हम समझते हैं हेव का सबसे पहला यूज़ जो है वो होता है have means लीजिए। Have means होता है लीजिए या रखिए। तो आज जो हम हेव का यूज़ पढ़ने वाले हैं इसका मतलब होता है have means लीजिए या रखिए। जब हमें बताना हो, जब हमें कहना हो किसी भी व्यक्ति को कि कोई वस्तु आप लीजिए, तो वहाँ पर हम यूज़ करते हैं हेव, ठीक है। और बड़ा ही इजी सा कॉन्सेप्ट है कि जो भी चीज़ आप देने के लिए कह रहे हैं, रखने के लिए कह रहे हैं, वहाँ पर उसके बाद वो चीज़ का नाम लिख दीजिए। जैसे कि जब कभी भी हमें किसी व्यक्ति को कहना हो कि आप कोई चीज़ लीजिए, जब हमें इसका डेफिनेशन अगर हम लिखना चाहें तो हम कह सकते हैं कि जब हमें, जब हमें किसी व्यक्ति को कोई वस्तु देना हो तो उसे इंग्लिश में बताने के लिए हम हेव का यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं फ्रेंड्स? Have का यूज़ करते हैं। मतलब सामान्यतः जैसे हमारे घर मेहमान आए, मेहमान आए तो हम सबसे पहले क्या कहते हैं उनको? मेहमान आते हैं तो हम बोलते हैं कि आइए welcome, आपका स्वागत है, आसन लीजिए। आसन लीजिए तो क्या होगा? Have. और आसन को क्या बोलते हैं? तो आसन को हम फ्रेंड्स कहते हैं सीट, आसन को हम बोल सकते हैं चेयर, आसन को हम कह सकते हैं कि मतलब जो भी हम प्लेस दे रहे हैं उनको बैठने के लिए, तो have a seat generally use किया जाता है, ठीक है, कि आसन लीजिए। अब मेहमान आ गए, बैठ गए, अब हमने उनको बोल दिया कि भाई पानी लीजिए, तो क्या कहेंगे? Have water. मतलब जब कभी भी हमें किसी व्यक्ति को कोई चीज़ ऑफर करना हो, किसी व्यक्ति को कोई चीज़ देना हो, तो हम किसका यूज़ करते हैं? Have का यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं? Have का। तो फ्रेंड्स have का मतलब क्या होता है? लीजिए या रखिए। अब इसका सेंटेंसेस में कैसे यूज़ करेंगे तो चलिए समझते हैं, हम बड़े ही सरल शब्दों में आपको बताने की कोशिश करते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स हमने कहा।
हमने कहा कि पानी लीजिए, हमने कहा कि पानी लीजिए, तो क्या कहेंगे? सबसे पहले हमें क्या यूज़ करना है? हेव का यूज़ करना है। और फिर उसके बाद क्या चीज़ दे रहे हैं, उसके बाद हम जैसे कि पानी दे रहे हैं तो आपको यूज़ कर लेना है हेव वाटर। हेव वाटर का मतलब क्या होगा? पानी लीजिए। अरे ये तो बड़ा ही सरल सा है, क्यों? क्योंकि इसमें आपको अलग से कुछ भी नहीं लगाना है, कोई सब्जेक्ट का कंफ्यूजन नहीं है, कोई स्ट्रक्चर का कंफ्यूजन नहीं है, कोई कंफ्यूजन नहीं है कि आगे किसको लगाए पीछे किसको लगाए, क्योंकि आपके लिए इसको इतना आसान बनाया गया है कि आपके लिए इसे समझना बड़ा ही आसान रहेगा। जैसे कि हमने पहले ही लिख दिया है कि सबसे पहले आपको क्या लिखना है, हेव का यूज़ करना है। किसका यूज़ करना है? हेव का यूज़ करना है। और हेव के बाद जो भी चीज़ दे रहे हैं, हेव के बाद हम जो भी चीज़ दे रहे हैं उस चीज़ का नाम लिखना है। हेव के बाद जो भी चीज़ हम दे रहे हैं उस चीज़ का नाम लिखना है। जैसे कि मैंने कहा कि पानी लीजिए तो हमने कहा हेव वाटर। ठीक इसी तरीके से मेहमानों को पानी के बाद हम क्या कहते हैं, चाय देते हैं, तो हमने बोल दिया कि चाय लीजिए तो होगा हेव टी, चाय लीजिए तो हेव टी। इसी तरीके से और क्या चीज़ें दे सकते हैं, तो हम अलग-अलग चीज़ें दे सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या लिखना है, हेव लिखना है, और हेव के बाद जो भी चीज़ दे रहे हैं उस चीज़ का नाम लिख देंगे। इसी तरीके से हमने बोला, अच्छा मैंने एक और शब्द आपको बताया कि रखिए, रखिए भी यूज़ किया जा सकता है। हेव का अर्थ क्या हो सकता है, रखिए भी हो सकता है। सर कौन सी चीज़ें रखने के लिए इसका यूज़ किया जाता है? तो जब हम सामने वाले को कहते हैं कि भैया आप रखिए, तो जनरली मन में रखने वाली चीज़ें, अब मन में क्या रखा जाता है? तो फ्रेंड्स मन में रखा जाता है हैप्पीनेस, मन में रखा जाता है काइंड दया, मन में रखा जाता है करेज साहस। तो ऐसी चीज़ों के लिए भी हम हेव का यूज़ कर सकते हैं। देखते हैं एग्जाम्पल के माध्यम से, जब हमें कहना हो कि धैर्य रखिए, जब हमें कहना हो कि धैर्य रखिए तो इसका होगा have patience. Have patience. Patience का मतलब होता है धैर्य। इस तरीके से आपको एक एक शब्द नए सीखने हैं और उन एक एक शब्दों का प्रयोग करके आपके लिए अंग्रेजी बड़ी ही आसान हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ये आप सभी के लिए ये कोर्स लाया गया है। ये कोर्स बिल्कुल फ्री है, कंप्लीटली फ्री है, और इस कोर्स में हम 30 डेज में आपको गारंटीड स्पोकन इंग्लिश सिखाने की बात करते हैं। गारंटीड मतलब मात्र 30 डेज में आपकी पूरी इंग्लिश कवर अप हो जाएगी। आपके लिए अंग्रेजी पढ़ना समझना बड़ा ही आसान हो जाएगा अगर आप हमारे इन कॉन्सेप्ट्स को साथ में लेकर के चलते हैं और इनको प्रैक्टिस करते हैं। तो हमने बताया हेव मीन्स होता है लीजिए। हेव के बाद जो भी चीज़ आप दे रहे हैं वो चीज़ का नाम लिख देंगे। जैसे पानी लीजिए तो हेव वाटर, चाय लीजिए तो हेव टी। ठीक इसी तरीके से हेव का एक और अर्थ होता है रखिए। जब हमें कहना हो कि आप कोई चीज़ रखिए तो वहाँ पर हेव के साथ हम उस चीज़ का नाम लिख देंगे। जैसे हमने कहा कि धैर्य रखिए तो होगा हेव पेशेंस। ठीक इसी तरीके से हमें कहना हो कि शांत, ठीक इसी तरीके से हमको कहना हो कि शांति रखिए, शांति रखिए, तो हम कहेंगे हेव। और शांति को क्या बोलते हैं फ्रेंड्स? शांति को हम कहते हैं पीस। क्या कहते हैं? पीस। तो have peace मतलब क्या हो गया? शांति रखिए। तो हेव के हमने दो यूजेस पढ़े, पहला होता है have means लीजिए और दूसरा have means रखिए। जब हमें किसी व्यक्ति को कोई चीज़ सर्व करना हो, कोई चीज़ को कोई, कोई किसी व्यक्ति को कोई चीज़ प्रदान करना हो, किसी व्यक्ति को कोई चीज़ ऑफर करना हो, तो हम हेव का यूज़ करते हैं और हेव के बाद उस चीज़ का नाम लिख देते हैं। दूसरा, जब हमें किसी को कहना हो कि कोई चीज़ आप मन में रखिए, तो वहाँ पर भी हम हेव का यूज़ करते हैं और हेव के बाद उस चीज़ का नाम ले, उस गुण का, उस क्वालिटी का नाम बोल देते हैं। जैसे इसको और एग्जाम्पल्स के माध्यम से हम समझ सकते हैं। जैसे अगर हमें कहना हो कि भैया आप जो है ना ईमानदारी रखिए, तो क्या होगा? Have honesty. Have honesty मतलब ईमानदारी रखिए। ठीक इसी तरीके से हमें कहना हो कि साहस रखिए, तो क्या होगा? हेव, साहस को क्या बोलते हैं? साहस को बोलते हैं करेज। क्या बोलते हैं? करेज। तो have करेज। तो फ्रेंड्स मुझे लगता है कि आपके लिए अब किसी को कोई चीज़ ऑफर करना डिफ़िकल्ट नहीं होगा। कोई भले ही विदेश से, कोई फॉरेन से अगर हमारे घर पर आ जाए तो हम आसानी से उसको ऑफर कर सकते हैं, इंग्लिश में ऑफर कर सकते हैं। जैसे हम कहीं पर गए, चाय पी रहे हैं, अब वहाँ पर हमारे फ्रेंड्स लोग आ गए, तो आप उसको इंग्लिश में ऑफर कर सकते हैं। कैसे कहेंगे कि प्लीज़ have T, कृपया चाय लीजिए। अब इसके आगे और इसको थोड़ा सा अगर हम बढ़ाने की कोशिश करें तो फ्रेंड्स आपको बता दें, अब कुछ एग्जांपल्स हम लेते हैं इसी के साथ जो आपके लिए प्रैक्टिस के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़े ही आसान होंगे। जैसे कि हमने कहा कि पेन लीजिए, बड़ा ही इजी सा स्ट्रक्चर है, पेन लीजिए। तो फ्रेंड्स स्ट्रक्चर क्या था? स्ट्रक्चर मैं आपके लिए रिवाइज कर दूं, एक बार लिख दूं स्ट्रक्चर ताकि आपको कोई कंफ्यूजन न रहे। फ्रेंड्स स्ट्रक्चर में सबसे पहले आपको क्या लिखना है? सबसे पहले लिखना है हेव, और हेव के बाद उस चीज़ का नाम लिख देना है जो चीज़ आप ऑफर कर रहे हैं। हेव के बाद आपको उस चीज़ का नाम लिखना है जो चीज़ आप ऑफर कर रहे हैं। जैसे कि हमने कहा कि पेन लीजिए, तो क्या होगा? सबसे पहले हमने लिख दिया हेव, और क्या ऑफर कर रहे हैं? पेन ऑफर कर रहे हैं, तो लिख दिया हमने have pen, मतलब पेन लीजिए। ठीक इसी तरीके से हमें कहना हो कि किताब लीजिए, तो क्या होगा? हेव, और किताब को क्या कहते हैं? किताब को कहते हैं बुक, तो क्या हो जाएगा? Have book. Have book means क्या होगा? किताब लीजिए। फ्रेंड्स इसी तरीके से अगर हम कहें कि आपका मोबाइल लीजिए, तो सबसे पहले तो हम क्या लिखेंगे? हेव। अच्छा क्या चीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं? आपका मोबाइल। तो फ्रेंड्स आपका के लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं योर। क्या यूज़ करते हैं? योर। तो आपका मोबाइल क्या होगा? Your mobile. आपकी कॉपी your copy, आपका फ्रेंड your friend, आपकी चाबी योर की। तो हम यहाँ पर क्या यूज़ करेंगे? आपका मोबाइल लीजिए, तो होगा have your mobile.
Have your mobile मतलब आपका मोबाइल लीजिए। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से ये हैव है, बड़ा ही आसान है, बड़ा ही इजी है। और अगर इस तरीके से आप अंग्रेजी सीखेंगे ना तो आपके लिए अंग्रेजी सीखना बड़ा ही पीस ऑफ केक हो जाएगा। सर ये पीस ऑफ केक क्या होता है? फ्रेंड्स पीस ऑफ केक का मतलब होता है बड़ा ही आसान काम। पीस ऑफ केक को आप लिख सकते हैं अपनी बुक में कि पीस ऑफ केक का मतलब होता है कि बड़ा ही आसान काम। हमने कहा इंग्लिश सीखना आपके लिए पीस ऑफ केक हो जाएगा, मतलब आप इंग्लिश सीखना आपके लिए बड़ा ही आसान सा काम हो जाएगा अगर हमारे इस स्पेसिफिक कॉन्सेप्ट को आप फॉलो करते हैं तो। तो फ्रेंड्स हम बात कर रहे हैं कि हमने कहा कि आपका मोबाइल लीजिए तो क्या होगा, हैव योर मोबाइल. ठीक इसी तरीके से हमने बोल दिया पानी लीजिए तो क्या होगा, हैव वाटर. आगे अगर हम बात करें तो आपका शर्ट लीजिए तो आगे होगा हैव शर्ट. अब आपका है तो आपके लिए क्या यूज़ किया जाएगा, हैव योर शर्ट. तो इस तरीके से फ्रेंड्स जब हमें किसी भी व्यक्ति को, जब हमें किसी भी व्यक्ति को कोई चीज़ ऑफर करना हो, देना हो, तो हम हैव का यूज़ कर सकते हैं। आगे और अगर हम एग्जांपल्स की बात करें तो जैसे कि कहा गया कि केक लीजिए तो हैव केक. और अगर हम बात करें कि आराम लीजिए, अरे भैया आराम लीजिए या आराम कीजिए, आराम कीजिए या आराम लीजिए, बात वही होता है क्योंकि आपको बॉडी को आराम लेने की आवश्यकता है। तो हम ऐसी स्थिति में कहते हैं कि भैया आराम लीजिए या आराम कीजिए, तो वहाँ पर भी हम बोल सकते हैं कि है, और आराम को क्या बोलते हैं, आराम को बोलते हैं रेस्ट, तो क्या हो जाएगा, हैव रेस्ट. देखा भैया कितना आसान है अंग्रेजी सीखना। अब इस तरीके के सेंटेंसेस अगर हाँ अब आप चाहते हैं, देखिए अभी कई बार एक और चीज़ आपको मैं बता दूं आपकी जानकारी के लिए कि कई बार क्या होता है कि हम इस तरीके से पढ़ लेते हैं, हमको समझ में भी आ जाता है, लेकिन जब बोलने की आवश्यकता होती है तो हम बोल नहीं पाते हैं। फ्रेंड्स इसके लिए आपको एक बहुत ही प्यारी स्ट्रेटेजी बता दूं, ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपने अभी तो बोल लिया, लेकिन आपके दिमाग को जो प्रैक्टिस है, आपकी जबान को जो प्रैक्टिस है, वो आपकी नेटिव लैंग्वेज बोलने की प्रैक्टिस हो चुकी है, और उस कारण से आपको जब बोलने की आवश्यकता होती है तो या तो जो वर्ड्स हैं वो आपकी नेटिव लैंग्वेज में निकलते हैं, या फिर वर्ड्स जो है आप प्रॉपर बोल नहीं पाते हैं या भूल जाते हैं या बोल नहीं पाते, याद नहीं रहता है। कारण क्या है? क्योंकि आपने उनकी प्रैक्टिस नहीं की है। अगर आप चाहते हैं कि ये स्ट्रक्चर आपकी लाइफ में परमानेंट हो जाए कि जब भी लीजिए बोलने की जरूरत पड़े ऑटोमेटिक है निकले, तो इसके कम से कम 100 सेंटेंसेस की आपको प्रैक्टिस करना है। कितने सेंटेंसेस की प्रैक्टिस करना है? कम से कम 100 सेंटेंसेस की प्रैक्टिस करना है। फ्रेंड्स जब तक आप क्लास देख रहे हैं आप नीचे कमेंट भी करते जाएंगे इस तरीके के सेंटेंसेस। अगर आप कमेंट करेंगे तो आपकी प्रैक्टिस होगी, और आप अगर प्रैक्टिस कर रहे हैं तो दूसरे फ्रेंड्स की भी प्रैक्टिस होगी, क्योंकि आपने कमेंट किया, आपने कमेंट किया, आपका फ्रेंड पढ़ रहा है, आपके फ्रेंड ने कमेंट किया, आप पढ़ रहे हैं तो इस तरीके से अगर हम ये हेव के सेंटेंस आपके दिमाग में भी आ रहे होंगे, डेफिनेटली आपके दिमाग में आ रहे होंगे। क्यों आ रहे होंगे? जैसे आपका दोस्त आपके घर आया, उसने कहा अरे अरे मेरे को फ़ोन लगाना था लेकिन मेरे फ़ोन में चार्जिंग नहीं है, मुझे फ़ोन लगाना था लेकिन मेरे फ़ोन में चार्जिंग नहीं है। उस वो इतना कहता ही है और आप क्या कह देते हैं, वो इतना कहता है और आप कहते हैं कि मेरा फ़ोन ले लीजिए, मेरा फ़ोन ले लीजिए। तो वहाँ पर हम यूज़ कहते हैं कि have my phone. ठीक इसी तरीके से वो कहता है कि भैया मेरे फ़ोन नहीं नहीं मेरे फ़ोन से ही मुझे लगाना है, तो फिर हम क्या कहेंगे कि चार्जर लीजिए। तो चार्जर लीजिए को इंग्लिश में क्या कहेंगे, have charger. मेरा फ़ोन लीजिए को इंग्लिश में क्या कहेंगे, have my phone. तो इस तरीके से बड़ा बहुत अधिक यूजफुल है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इसको कहा जा सकता है, बड़ा ही यूजफुल है। तो इसकी प्रैक्टिस करेंगे। जो इस तरीके के सेंटेंसेस अगर आपके दिमाग में आ रहे हैं तो आप उसको कमेंट में लिख देंगे। कमेंट में लिख देने से फ़ायदा ये होगा कि आपकी भी प्रैक्टिस हो जाएगी, जो लोग पढ़ेंगे उनकी भी प्रैक्टिस हो जाएगी और एक ऐसी कम्युनिटी क्रिएट हो जाएगी जो लोग इंग्लिश के लिए इंटरेस्टेड हैं और आपकी प्रैक्टिस पैरेलल होती हुई चलेगी। आगे जैसे हमने लिखा कि सैंडविच लीजिए तो हो जाएगा कि have sandwich. इसी तरीके से बिस्किट लीजिए तो क्या होगा, have biscuit. इसी तरीके से हम यूज़ करते हैं पेन लीजिए तो have pen. तो बड़ा ही आसान सा है, बड़ा ही इजी सा स्ट्रक्चर है, जहाँ पर हमें सबसे पहले क्या यूज़ करना होता है, have use करना होता है और हेव के बाद जो भी हम ऑब्जेक्ट दे रहे हैं उस ऑब्जेक्ट का नाम लिख देंगे। तो I hope कि आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। बड़ा ही ईजी सा कॉन्सेप्ट है। एक और कॉन्सेप्ट आप तो कहेंगे कि सर ये तो आपने एक ही कॉन्सेप्ट पढ़ाया। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा सा कम है तो एक और कॉन्सेप्ट आपके लिए लेकर के हम आ रहे हैं। दूसरा कॉन्सेप्ट है गिव मी। दूसरा कॉन्सेप्ट क्या है, गिव मी, कि सर हमने कोई चीज़ दे दी, अब हमको वापस अगर हमको मांगना है, अगर हमको ज़रूरत हो रही है तो हम किस तरीके से मांगेंगे। तो फ्रेंड्स मांगने के लिए आपको यूज़ करना है क्या, गिव मी। मांगने के लिए क्या यूज़ करना है, गिव मी। और गिव मी के बाद जो भी आपको चीज़ की रिक्वायरमेंट है वो चीज़ आप बोल सकते हैं। जैसे कि कहेंगे कि भैया मुझे, मुझे पानी दीजिए, मुझे पानी दीजिए, तो हम क्या कहेंगे कि गिव मी, गिव मी, और जो भी आप चीज़ मांग रहे हैं, क्या मांग रहे हैं, पानी का बोल रहे हैं तो क्या बोल सकते हैं कि give me water. Give me water मतलब क्या होगा, मुझे पानी दीजिए। अब इसको बोलने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। आगे की क्लासेस में हम बताएंगे कि भाई गिव मी का सब्सटीट्यूट क्या हो सकता है, इसको अलग-अलग लेवल पर किस तरीके से बोला जा सकता है, मॉडर्न तरीके से किस तरीके से इसको बोला जा सकता है, सारी चीज़ों को हम समझेंगे। लेकिन फ्रेंड्स अभी हम बात कर रहे हैं basic कॉन्सेप्ट्स। हमने कहा है कि ये जो क्लास ली गई है बचपन से बचपन के लिए ली गई है, मतलब एकदम जीरो लेवल से इस क्लास को इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है कि स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें करवाई जाएगी और हर एक बच्चा इसको समझ पाएगा।
तो मुझे पानी दीजिए तो क्या होगा कि गिव मी वाटर। ठीक इसी तरीके से आपने कहा कि भैया मुझे चार्जर दीजिए, मेरे पास चार्जर नहीं है, मुझे चार्जर दीजिए, तो क्या होगा कि give me, give me charger, give me charger मतलब मुझे चार्जर दीजिए। इसी तरीके से आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इसके पहले हमने बोला कि जब हमें किसी को कोई चीज़ देना हो तो हम हेव का यूज़ करते हैं। इसी तरीके से किसी व्यक्ति से कोई चीज़ हमको मांगना हो तो हम गिव मी का यूज़ करते हैं। तो गिव मी और उसके बाद हम क्या यूज़ कर लेंगे, ऑब्जेक्ट यूज़ कर लेंगे। अब एक और चीज़ आप इसके साथ बता दूँ मैं आपको कि गिव मी आपने बोला कि मुझे दीजिए। आप कई बार हम ऐसा कहते हैं कि मुझे आपका मोबाइल दीजिए, तो क्या होगा, मुझे, मुझे आपका मोबाइल दीजिए, मुझे आपका मोबाइल दीजिए, तो इसे हम कहेंगे गिव मी, गिव मी आपका को बोलेंगे योर, आपका को बोलेंगे योर, और क्या मांग रहे हैं, मोबाइल मांग रहे हैं, तो मुझे हम कहेंगे कि गिव मी योर मोबाइल मतलब मुझे आपका मोबाइल दीजिए। फ्रेंड्स इसी तरीके से हम बात कर रहे हैं कि जब हैव मीन्स होता है लीजिए और गिव मी मतलब मुझे दीजिए। आपको किसी को कोई चीज़ देना है तो हम हैव का यूज़ करेंगे, और किसी से कोई चीज़ मांगना है तो हम किसका यूज़ करेंगे, गिव मी का यूज़ करेंगे। एग्जाम्पल्स की बात करें तो जैसे मुझे पेन दीजिए तो क्या होगा, आप कमेंट में लिख सकते हैं, ठीक है। अपने दिमाग में भी अगर आपके सेंटेंसेस कुछ आ रहे हैं तो आप वहाँ कमेंट में लिख देंगे, ताकि क्या होगा कि आपके लिए इजी टू अंडरस्टैंड होगा, चीज़ें समझना आपके लिए आसान हो जाएगी और जो फ्रेंड्स आपके लोग वहाँ पढ़ेंगे उनकी भी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो क्या होगा, मुझे पेन दीजिए, गिव मी पेन, मुझे आपका पता दे दो, तो गिव मी, आप पता को क्या बोलते हैं, एड्रेस, पता को क्या बोलते हैं, एड्रेस। तो गिव मी योर एड्रेस, मुझे खाना दीजिए, गिव मी फूड, मुझे एक ग्लास पानी दीजिए, तो give me a glass of water. अब एक बात बड़ा ही ध्यान रखेंगे क्या, कि जब हमें कहना हो कि एक ग्लास पानी तो कहेंगे ग्लास ऑफ वाटर। अगर आपको कहना हो एक कप चाय तो कहना होगा कप ऑफ टी। अगर आपको कहना है एक ग्लास जूस तो ग्लास ऑफ जूस। अगर आपको कहना है कि एक कटोरी दही तो लिखेंगे बाउल ऑफ कर्ड। तो इस तरीके से आपको यूज़ करना है, ठीक है। तो गिव मी क्या चाहिए भैया, मुझे एक ग्लास पानी दीजिए, तो कहेंगे कि give me a glass of water. इसी तरीके से कृपया मुझे फाइल दीजिए, तो गिव मी फाइल प्लीज़। आप कृपया के लिए क्या यूज़ कर सकते हैं, कृपया अगर लगा रहे हैं तो कृपया के लिए आप यूज़ कर सकते हैं प्लीज़। तो और प्लीज़ के बाद क्या होगा, प्लीज़ गिव मी फाइल, कृपया मुझे फाइल दीजिए। तो I hope कि ये समझ में आ गया होगा। हेव का मतलब होता है लीजिए, हेव का मतलब होता है लीजिए, और गिव मी का मतलब होता है मुझे दीजिए। आपको डेली लाइफ में ये सेंटेंस जो है बहुत ही ज़्यादा यूज़ करना होता है। हम regular daily day to day life में हम ये स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। फ्रेंड्स ये स्ट्रक्चर बहुत आसान सा स्ट्रक्चर है और बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है।
अगर आप सर इससे हम कैसे अंग्रेजी सीख जाएंगे, ये तो हमें पहले से ही पता है फ्रेंड्स, डेफिनेटली आपको ये पहले से पता होगा, लेकिन इसके बाद जो हम ऑब्जेक्ट यूज़ कर रहे हैं ना, आप नए नए ऑब्जेक्ट का यूज़ करके देखिए। अब आपने कहा कि भैया मुझे तकिया दीजिए, तो क्या होगा, गिव मी। अब जिनको पता होगा कि तकिया का मीनिंग क्या होता है वो लिख देंगे, और जिनको नहीं पता होगा उनको सर्च करना है, ठीक है। आप गूगल से सर्च कर सकते हैं, आप डिक्शनरी से देख सकते हैं, जहां से भी देखेंगे। अब जब आप पता करेंगे कि भाई आपने लिख दिया कि मुझे तकिया दीजिए, तो गिव मी, आप तकिया का सर्च किया, पता चला पिलो, तो अब क्या होगा, गिव मी पिलो, मुझे पिलो दीजिए। तो गिव मी तो आपको पता था, लेकिन पिलो आपको नहीं पता था। अब पिलो आपने सर्च किया तो ये नया शब्द सीखने को मिल गया। इसी तरीके से आपने बोला हैव यानी लीजिए, हैव यानी लीजिए। आपने वो कहा, ईश्वर से प्रार्थना करी, गॉड से प्रार्थना करी कि हमें, अ, हमें धैर्य दीजिए, हमें धैर्य दीजिए, तो गिव मी, मुझे धैर्य दीजिए, तो गिव मी, आप धैर्य को क्या कहेंगे, पेशेंस कहेंगे, तो ये आपको सीखने को मिल, मिल गया। मुझे साहस दीजिए, तो गिव मी, और साहस को क्या बोलेंगे, करेज बोलेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हम इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। हमें हे ईश्वर हमको सद्बुद्धि दो, हे ईश्वर हमको अच्छी सोच दो, तो हम क्या कहेंगे कि give me wisdom, give me positive thinking. तो इस तरीके से जो है ये गिव मी का हम यूज़ कर सकते हैं, हैव यानी लीजिए का यूज़ कर सकते हैं। जब हमें किसी को कोई चीज़ देना हो तो हम हैव का यूज़ करेंगे, जब हमें किसी से कोई चीज़ मांगना हो तो हम गिव मी का यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर था। इसके आगे और अगर हम बात करें तो, अ, इसकी और प्रैक्टिस कर सकते हैं। जैसे मुझे लैपटॉप दीजिए तो क्या होगा, give me laptop. Give me laptop मतलब मुझे लैपटॉप दीजिए। ठीक इसी तरीके से होगा कि मुझे बैग दीजिए तो गिव मी बैग। इसी तरीके से मुझे कलम दीजिए तो गिव मी, और कलम को क्या कहते हैं फ्रेंड्स, तो कलम को हम कहते हैं पेन। कलम को, कलम को क्या कहते हैं, पेन। तो क्या होगा, मुझे कलम दीजिए तो गिव मी पेन। इसी तरीके से मुझे एक मौका तो दीजिए। कई बार हम बोलते हैं ना कि सर मैं आप जो बात कर रहे हैं ना, definitely I will do that, मुझे एक मौका तो दो। तो मुझे एक मौका को क्या होगा, गिव मी अ चांस। क्या बोलेंगे, गिव मी अ चांस। तो मुझे एक मौका दीजिएगा होगा गिव मी अ चांस। कृपया मुझे किताब दीजिए तो गिव मी अ बुक। तो फ्रेंड्स इन सभी की आपको प्रैक्टिस करना है। अ, आपके यहाँ पर इसलिए अभी हमने नहीं लिखा है ताकि आप इनकी सेल्फ प्रैक्टिस कर पाए। तो क्या करना है, आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है और अपने साइड से इसको ट्रांसलेट करने की कोशिश करना है। आप इसको अपने साइड से ट्रांसलेट करेंगे तो definitely you will come to know about different things और आपको थोड़ी सी चीज़ें पता चलेगी। हम कोशिश करेंगे कि आपके लिए इसकी प्रैक्टिस शीट भी प्रोवाइड करवा पाए या आपके लिए ये पीडीएफ भी शेयर कर पाए। ठीक है, ये पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो ये पीडीएफ आप कहाँ प्राप्त कर सकते हैं, आप टेलीग्राम पर प्राप्त कर सकते हैं। आपने अगर हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो मास स्टडी के नाम से टेलीग्राम ज्वाइन है, टेलीग्राम चैनल है, वह भी ज्वाइन कर सकते हैं।
आगे इसी तरीके से एक और स्ट्रक्चर आता है ब्रिंग। ब्रिंग का मतलब क्या होता है? अरे भैया ले आओ, ले करके आओ, लाओ। इस तरीके के सेंटेंस हम बोलते हैं कि भैया चलो कुर्सी लाओ तो, तो ब्रिंग वेजिटेबल, है ना, पानी लाओ, ब्रिंग वाटर। तो ब्रिंग का मतलब क्या होता है? ले करके आओ या लाओ। अब जब हमें कोई सी किसी व्यक्ति से कोई चीज़ मंगवानी हो तो वहाँ पर भी हम ब्रिंग का यूज़ कर सकते हैं। वहाँ पर किसका यूज़ करेंगे? ब्रिंग का यूज़ करेंगे। तो हमने सबसे पहले पढ़ा हेव। हेव मतलब होता है लीजिए, किसी को कोई चीज़ देना हो। गिव मी मतलब जब आपको कोई चीज़ मांगना हो तो गिव मी का यूज़ करेंगे। और इसी तरीके से हम यूज़ करेंगे ब्रिंग। ब्रिंग का मतलब क्या होता है? लेकर के आओ। तो क्या लेकर के आओ? तो हमने बोला कि भैया ब्रिंग, लेकर के आओ, bring a glass of water, bring a glass of water मतलब एक ग्लास पानी लेकर के आओ। और क्या कहेंगे? Are you going to the market, क्या आप बाजार जा रहे हो? अच्छा बाजार जा रहे हो तो ब्रिंग द वेजिटेबल्स, बाजार जा रहे हो तो ब्रिंग द वेजिटेबल्स. तो ब्रिंग वेजिटेबल्स मतलब क्या होगा कि भैया सब्जी लेकर के आना। तो इस तरीके से अगर हम बात करें तो ब्रिंग का मतलब क्या होता है? लेकर के आना या लेकर के आओ या लाओ, ठीक है। तो ब्रिंग का मतलब क्या होता है? लाओ। हेव का मतलब क्या होता है? लीजिए। गिव मी का मतलब क्या होता है? मुझे दीजिए। तो इस तरीके से ये छोटे-छोटे सेंटेंसेस की प्रैक्टिस के माध्यम से डेफिनेटली अंग्रेजी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगी। तो ठीक है, हमने क्या बोला, ठीक इसी तरीके से अगर हम कहें कि चाय लाओ तो क्या होगा? ब्रिंग टी। क्या होगा? ब्रिंग टी। तो ले करके आओ तो क्या होगा? ब्रिंग। ठीक इसी तरीके से फ्रेंड्स अगर हम बात करें तो बड़े ही आसान से चीज़ें लेकर के आए हैं आप सभी के लिए। जैसे आपको कहना हो कि सब्जी लाओ तो हम यूज़ करेंगे ब्रिंग, और सब्जी को क्या कहते हैं? वेजिटेबल्स। फल लेकर के आओ तो क्या होगा? ब्रिंग, और फल को क्या कहेंगे? फ्रूट्स कहेंगे। ठीक है, मिठाई लाओ तो ब्रिंग और स्वीट्स हो सकता है। एक ग्लास दूध लाओ तो bring a glass of milk. Charger ले आओ तो क्या होगा? ब्रिंग, और चार्जर को चार्जर ही बोलते हैं। यह चार्जर क्यों बोलते पता है? चार्ज का मतलब होता है किसी चीज़ में पावर सप्लाई करना, किसी चीज़ में पावर सप्लाई करना। और चार्जर का मतलब क्या होगा? जो पावर सप्लाई करने वाला हो। जैसे कि ड्राइव मतलब होता है चलाना और ड्राइवर मतलब चलाने वाला। प्ले मतलब खेलना और प्लेयर मतलब खेलने वाला। डू मतलब करना, डूअर मतलब करने वाला। तो इस तरीके से जिसमें ई आर लग जाता है वो हो जाता है करने वाला, जिसमें ई आर लग जाता है वो क्या हो जाता है? करने वाला। तो चार्जर का मतलब क्या होता है? चार्ज करने वाला। चार्जर का मतलब क्या होता है? चार्ज करने वाला। अब कई लोग बोलते हैं भाई चार्जिंग लेकर क्या हो, वो चार्जिंग नहीं होता है, वो क्या होता है? चार्जर होता है। चार्जर क्यों कहते हैं? कि जो चार्ज करने वाला होता है उसे चार्जर कहते हैं। ठीक इसी तरीके से हम बा-, आगे बात करें, मेरे लिए एक प्लेट लाओ तो bring a plate for me. Bring a plate for me मतलब मेरे लिए एक प्लेट लेकर के आओ।
ठीक इसी तरीके से मेरे लिए एक ग्लास लाओ तो ब्रिंग, सबसे पहले हमको क्या लिखना है, ब्रिंग लिखना है, और फिर उसके बाद जो भी चीज़ मांग रहे हैं, जैसे क्या कहा, ब्रिंग अ प्लेट, मतलब एक प्लेट लेकर के आओ। मेरे लिए एक ग्लास लाओ तो ब्रिंग क्या लेकर के आओ, अ ग्लास, तो bring a glass for me. अब मेरे लिए, तो मेरे लिए को बोलेंगे फॉर मी, मेरे लिए क्या बोलेंगे, फॉर मी। लिख लेंगे, जो मेरे लिए होता है ना, मेरे लिए को हम क्या बोलते हैं, फॉर मी। और इसको सेंटेंस में कहाँ लिखेंगे, तो इसको लिखना है फ्रेंड्स सेंटेंस में सबसे लास्ट में, इसको लिखना है सेंटेंस में सबसे लास्ट में कि ब्रिंग का मतलब होता है ले करके आओ, और किसके लिए, मेरे लिए, तो bring a glass for me. For me कहाँ पर लिखना है, लास्ट में लिखना है। ठीक इसी तरीके से मेरे लिए एक तकिया लाओ, तो सबसे पहले क्या करेंगे, ब्रिंग लिखेंगे। क्या लाना है, क्या लाना है, तकिया। तकिया को क्या बोलते हैं, पिलो। क्या बोलते हैं, पिलो। तो ब्रिंग अ पिलो किसके लिए, मेरे लिए, तो फॉर मी को सेंटेंस के सबसे लास्ट में लिखना है। तो स्ट्रक्चर को नहीं भूलना है। हमारा स्ट्रक्चर क्या है कि सबसे पहले हमको लिखना है ब्रिंग, सबसे पहले हमको क्या लिखना है, ब्रिंग लिखना है, और ब्रिंग के बाद क्या लिखना है, जो भी ऑब्जेक्ट हो। ऑब्जेक्ट का मतलब जो भी चीज़ आप मंगा रहे हैं, जो भी चीज़ आप मांग रहे हैं, तो ब्रिंग के बाद वो चीज़ लिखना है, और फिर फॉर मी का मतलब क्या हो गया, मेरे लिए। ठीक है, इसी तरीके से हम बात करेंगे कि मेरे लिए एक तकिया लाओ तो bring a pillow for me, मेरे लिए एक पत्रिका लाओ तो bring a invitation card, bring a magazine. पत्रिका दो शब्द होते हैं, कई बार इनविटेशन जो कार्ड आता है उसको भी लोग पत्रिका बोलते हैं। दूसरा क्या होता है कि जो हमारी पढ़ने के लिए जो मंथली या, अ, बाई मंथली जो मैगजीन्स आती है उनको भी हम पत्रिका बोलते हैं। तो मेरे लिए एक पत्रिका लाओ तो bring a magazine for me. मेरे लिए एक चम्मच लाओ तो bring a spoon for me. तो ब्रिंग का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, ब्रिंग का मतलब होता है ले करके आओ। ब्रिंग का मतलब क्या होता है, ले करके आए लाओ। क्या लाओ, पत्रिका लाओ, तो bring a magazine, bring a magazine किसके लिए, फॉर मी। फॉर मी मतलब क्या हो गया, मेरे लिए। इसी तरीके मेरे लिए एक चम्मच लाओ तो ब्रिंग, चम्मच को क्या बोलते हैं, चम्मच को बोलते हैं अ स्पून। क्या बोलेंगे, स्पून। किसके लिए लाओ, फॉर मी। फॉर मी मतलब मेरे लिए। तो फ्रेंड्स आई होप कि ये चीज़ें आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, ठीक ठाक लगी होगी। तो क्या करना है आपको, तीन स्ट्रक्चर्स की हमने प्रैक्टिस कराई है। एक थोड़ा हल्का सा क्विक रिवाइज कर लेते हैं ताकि आपके लिए चीज़ें आसान हो सके। सबसे पहले हमने क्या बात करी, करी सबसे पहले हमने बोला है कि हेव, हेव का मतलब क्या होता है, हेव का मतलब होता है लीजिए या रखिए। कि जब हमें कहना हो कि भैया कोई चीज़ लीजिए तो हम हेव का यूज़ करते हैं। जैसे हमने बोला कि पेन लीजिए तो हेव पेन, किताब लीजिए हेव बुक, मोबाइल लीजिए हेव मोबाइल, पानी लीजिए हेव वाटर, शर्ट लीजिए हेव शर्ट। तो हेव का मतलब हो गया लीजिए। दूसरा हमने पढ़ा क्या, गिव मी, गिव मी का मतलब क्या होता है, मुझे दीजिए। आपको कोई चीज़ मांगना हो तो क्या कहेंगे कि गिव मी। जैसे मुझे पानी दीजिए तो गिव मी वाटर, मुझे चार्जर दीजिए गिव मी चार्जर, मुझे आपका मोबाइल दीजिए गिव मी योर मोबाइल, ठीक है, मुझे पेन दीजिए गिव मी पेन, मुझे आपका पता दे दो गिव मी योर एड्रेस, मुझे खाना दीजिए गिव मी फूड, मुझे एक ग्लास पानी दीजिए give me glass of water, कृपया मुझे फाइल दीजिए प्लीज़ गिव मी फाइल, ठीक है, मुझे लैपटॉप दीजिए गिव मी लैपटॉप, मुझे बैग दीजिए गिव मी बैग, है ना, मुझे कलम दीजिए गिव मी पेन, मुझे एक मौका दीजिए गिव मी अ चांस, कृपया मुझे किताब दीजिए गिव मी अ बुक, ठीक। इसके बाद हमने क्या बोला, ब्रिंग। ब्रिंग का मतलब क्या होता है, ले करके आओ। जब हमें कहना हो कि कोई चीज़ लेकर के आओ तो हम ब्रिंग का यूज़ करते हैं। जैसे एक ग्लास पानी लाओ तो bring a glass of water, सब्जी लेकर के आओ तो ब्रिंग वेजिटेबल, चाय लाओ तो ब्रिंग टी, सब्जी लाओ, फल लाओ, मिठाई लाओ, तो ब्रिंग के बाद इन सभी का यूज़ हम करते हैं। तो फ्रेंड्स ये सारी चीज़ें हमने बताई आपको कि तीन चीज़ें हमने पढ़ी है। क्या, एक तो पहला पढ़ा हमने हेव यानी लीजिए कि किसी को कोई चीज़ ऑफर करना हो तो हेव का यूज़ करते हैं। दूसरा, हमें कोई चीज़ मांगना हो तो गिव मी का यूज़ करते हैं। तीसरा, हमें किसी चीज़ को लेकर के आने को बोलना हो तो हम ब्रिंग का यूज़ करते हैं। फ्रेंड्स अगर ये आपको ठीक ठाक लगी हो जानकारी तो अपने दोस्तों के साथ या अपने रिश्तेदारों के साथ, आपके दिमाग में कोई ऐसा हो कि जो इंग्लिश के कारण काफ़ी स्ट्रगल कर रहा हो तो आप उसको इस लिंक को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। यहाँ पर रेगुलर क्लासेस होगी, ये क्लासेस जो है लगभग जो है थर्टी क्लासेस होगी, जहां पर पूरा basic कॉन्सेप्ट्स आपको समझा दिया जाएगा कि कैसे इंग्लिश को सीखना है और किस तरीके से हम इसका प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर once you complete that, definitely आपके लिए सारी चीज़ें जो है ईजी टू अंडरस्टैंड रहेगी, आपको कोई भी चीज़ पढ़ने समझने में डिफिकल्टी नहीं आने वाली है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये बड़ा ही प्यारा सा कोर्स डिज़ाइन किया गया है, ठीक है। आप हमारे अलग अलग प्लेटफॉर्म से जुड़ सकते हैं। मास स्टडी हमारा यूट्यूब चैनल है, Mass English Grammar जो ग्रामेटिकली डिवाइड है, डिवोटेड है, Kamlesh sir official, mass online school हमारे टेलीग्राम चैनल है, हमारे फेसबुक पर भी पेजेस बने हुए हैं, तो आप सभी को ज्वाइन कर सकते हैं। डेफिनेटली लैंग्वेज के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखे जाए तो आपके लिए कंप्लीट सॉल्यूशन मिल सकता है। तो फ्रेंड्स आप हमारी क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। और दूसरा जो है ये कोर्स जो थर्टी डेज़ का कोर्स है, इसको आप रेगुलर ज्वाइन कीजिएगा। अगर आपको क्लास ठीक ठाक लगी होगी तो लाइक कर लीजिएगा, और हाँ अगर आपको लगता है कि इस क्लास से आपका बेनिफिट हुआ तो इसको शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि अगली क्लास सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो friends I hope you enjoyed the session. अगर ठीक ठाक लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.